तो फ्रेंड्स, karelekirecipe आपने कई तरह की बनाकर खाई होंगी, लेकिन इस तरह से karelekirecipe आपने आज तक बनाकर नहीं खाई होगी। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी रेसिपी है, बनाना भी बहुत आसान है। अगर आप एक बार इस तरीके से करेले बना लेंगे ना, तो उम्मीद है आप हर बार इसी तरीके से करेले बनाकर खाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस टेस्टी मज़ेदार से क्रिस्पी karelekirecipe को हमने कैसे बनाया है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस टेस्टी क्रिस्पी karelekirecipe बनाने के लिए यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज़ के करेले लिए हैं। करेले हमने ज़्यादा ना बड़े लिए हैं और ना ही ज़्यादा छोटे लेने हैं। तो इसे हमें कट करना है। तो कुछ कट हम इस तरह से करेंगे कि इसका हमें डंठल अलग नहीं करना है और इसको हमें सिर्फ बीच से इस तरह से कट कर देना है कि ये इस तरह से देखिए, इस तरह से चार पीसीस में हो जाए। तो बिल्कुल अलग मत करिएगा इसके पीसीस, इसमें ही हमें जुड़े रहने देना है। और जो हमने ये चार पीस कर दिए हैं ना, अब चार के हमें आठ पीस करने हैं। तो बीच से ही वापस से हम कट लगा देंगे। देखिए ये छः पीस हो गए। अब एक बार और हम बीच से इस तरह से कट लगाएंगे, तो मोटे वाले हिस्से पर ही लगाएंगे ना, जिससे कि इसमें क्या होगा, पतले पतले देखिए कट हो गए हैं और अच्छे से ये दिखाई दे रहा है। बिल्कुल इसी तरह से हमें करेले के पीस पतले पतले निकाल लेने हैं। तो जितने भी बीज निकल जाते हैं हम इसके बीज निकाल लेंगे हाथों की हेल्प से या फिर नाइफ़ की हेल्प से। जितने भी बीज निकल जाते हैं आप निकाल लीजिएगा, या फिर आप इस karelekirecipe बीज के साथ में भी बना सकते हैं, क्योंकि बीज के साथ में भी ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो एक करेला हमने इस तरह से कट कर लिया है। अब सेम इसी तरह से ही दूसरे करेले को भी हमें इसी तरह से कट करना है आठ पीसीस में। और आठ पीसीस में कर लेने के बाद अब सारे बीज हम इसके भी निकाल लेते हैं। और इसके हम निकाल लेने के बाद बीज, तो देखिए कितना अच्छे से ये हमारे तीनों ही करेले साफ़ हो गए हैं। बस इसी तरह से हमें निकाल लेना है। तो करेले के देखिए कितने अच्छे लच्छेदार पीसेस दिखाई दे रहे हैं। बस इसी तरह से ही हमें कर लेना है। अब एक कढ़ाई लेंगे और गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। अब दो कप पानी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच नमक। और नमक डाल के अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। और गैस की फ्लेम अभी हमने हाई रखी है क्योंकि पानी को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। अब पानी जैसे ही गर्म होना शुरू हो जाता है ना, तो इसमें हम एक एक करेले हमारे रख देंगे। तीनों ही करेले हम इसमें रख देंगे। तो करेले को हमें बॉईल नहीं करना है, सिर्फ गर्म पानी में ही आधे घंटे के लिए रख कर छोड़ना है। तो अच्छे से हम इसे पानी में डिप कर देंगे और थोड़ा सा उलट पलट भी कर देंगे, जिससे कि सब तरफ अच्छे से ये नमक वाला पानी करेले में हो जाए। तो इस तरह से हमें छोड़ना है। तो अभी हमने गैस की फ्लेम हाई रखी है और इसे अभी हम पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो पानी अच्छे से गर्म होने देना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बॉईल नहीं करना है, बस अच्छा खासा गर्म होने देना है।
तो यहाँ पानी देखिए अच्छे से गर्म होना शुरू हो गया है। अब अच्छे से हम करेले को पलटा देंगे ताकि सब तरफ अच्छे से ये नमक वाला पानी इसमें चला जाए। और जब ये अच्छे से पानी में हो जाते हैं तब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे क्योंकि पानी अच्छे से गर्म हो गया है। और इसे अब हम कवर करके आधे घंटे के लिए छोड़ कर रखेंगे। इससे क्या होगा, इसका सारा कड़वापन चला जाएगा। तो इसी तरह से हमें आधे घंटे के लिए इसे छोड़ कर रखना है। और जैसे ही आधा घंटा हो जाता है तो यहाँ आपको करेले का कलर थोड़ा चेंज सा दिखाई दे रहा होगा। और हमने इसे आधे घंटे तक पानी में छोड़कर रखा था, नमक वाले पानी में, तो ये थोड़े से सॉफ्ट से भी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा ये थोड़े सॉफ्ट से भी हो गए हैं। बस इसी तरह से ही हमें इसे रखना था। अब आधे घंटे बाद हमें इसे निकाल लेना है। आप इसे एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमारे करेले अच्छे से तैयार हो गए हैं। तो अब अच्छे से हम इसका पानी निकालते हुए निकाल लेंगे। और पानी से निकाल लेने के बाद आप देख सकते हैं कितने अच्छे इसके पीसीस अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये नमक वाले पानी में थोड़े सॉफ्ट से भी हो गए हैं ना और थोड़े से कुक भी हो जाते हैं। तो जब आप इसे हम फ्राई करेंगे ना तो फ्राई होने में ये ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। तो अब इसकी कोटिंग की तैयारी कर लेते हैं। अब एक बर्तन लेंगे और इसमें हम लेंगे तीन छोटा चम्मच चावल का आटा और तीन ही छोटा चम्मच हम इसमें लेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यह हमारे करेले की बाइंडिंग एजेंट का काम करेगा। आप कॉर्नफ्लोर के बजाय इसमें आप मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक चम्मच लेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर और आधा ही चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेंगे। एक चम्मच लेंगे हम इसमें आमचूर पाउडर। आप इसमें चाट मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आधा चम्मच भर के लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे क्या होगा, कलर अच्छा आएगा। और हमें एक नींबू लेना है जिसे हम निचोड़ कर डालेंगे। तो यहाँ मैंने निचोड़ कर निकाल लिया है। अब इसमें हम नींबू को डाल देंगे और डालकर अच्छे से सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। तो मिक्स हम इसे चम्मच से नहीं करेंगे, हाथों से ही करेंगे, क्योंकि हाथों से ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक घोल सा तैयार करेंगे। तो घोल हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है। तो फ्रेंड्स, इस टेस्टी मज़ेदार से क्रिस्पी karelekirecipe को देखने के लिए वीडियो को आप पूरा वॉच करिएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो पूरा वॉच नहीं करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि इस टेस्टी क्रिस्पी करेले को कैसे बनाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारा घोल बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब एक एक करेले को लेंगे हम और देखिए कितने अच्छा लच्छेदार हमारा करेला दिखाई दे रहा है। अब इसमें हमें अच्छे से मसालों को कोट कर लेना है। तो आप अच्छे से अंदर इसके मसाले को भर दीजिएगा, ऊपर से ज़्यादा हमें नहीं कोट करना है, बस अंदर से हम ज़्यादा भरेंगे अच्छी तरह से। तो देखिए दूसरे करेले को भी सेम इसी तरह से हम अच्छे से भर देंगे और सेम इसी तरह से तीसरे वाले करेले को भी हमें सेम इसी तरह से अच्छे से मसाला लगाते हुए रेडी कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, आपको देखने में ही लग रहा होगा ये एकदम नई रेसिपी है और बनाना तो बहुत ही आसान है और इस तरह के करेले एकदम नए टेस्ट के बनते हैं। देखिए तीनों ही हमने अच्छी तरह से कोट कर लिए हैं मसाले में। अब इसे हमें फ्राई करना है। देखिए कितने अच्छे दिखाई दे रहे हैं, लच्छेदार हमारे करेले बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने पैन में ऑयल को पहले से ही गरम में रख दिया था और ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब तीनों ही करेले हम थोड़े दूरी पर डाल देंगे और आप देख सकते हैं इसके एक एक लच्छे आपको अलग दिखाई दे रहे हैं और जो चिपक रहे होंगे ना वो हम नाइफ़ से थोड़ा सा दूरी पर कर देंगे नाइफ़ से, ताकि आपस में ये चिपके नहीं, अलग-अलग हो जाएं, क्योंकि अलग-अलग ही फ्राई होंगे ना तो ही ये अच्छे लच्छेदार हमारे करेले दिखाई देंगे फ्राई होने के बाद। और इसे आपको मीडियम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है और बीच-बीच में स्लो फ्लेम भी करते जाना है। हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे वरना करेले कच्चे रह जाएंगे। आप इसे स्लो और मीडियम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करिएगा। तो पाँच सात मिनट में ही कलर देखिए चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है। तो अब हम इसे फ्लिप कर देंगे और देखने में ही आपको लग रहा होगा कितने अच्छे लच्छेदार हमारे करेले फ्राई हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ जो इसका डंठल वाला हिस्सा है ना, मैं आपको उससे पकड़ कर भी दिखाऊंगी। देखिए कितने अच्छे ये फ्राई हो रहे हैं, बहुत ही अच्छे ये दिखाई दे रहे हैं। आप इसे चम्मच की हेल्प से भी फ्लिप कर सकते हैं। तो एक साइड से तो कलर अच्छा आ गया है, अब दूसरे साइड से भी हमें इसे फ्राई होने देना है और वापस से हम उलट पलट करते जाएंगे ताकि सब तरफ से अच्छे से ये कुक हो, अंदर तक गल जाए, अच्छे से कुक हो जाए। तो दूसरे साइड से भी जैसे ही अच्छा सा कलर आता हुआ दिखाई देने लगता है तो इसे हमें निकाल लेना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और आपको निकाल कर दिखाएंगे। तो देख सकते हैं आप जो इसके डंठल है उससे मैंने पकड़ कर ही आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छा क्रिस्पी कुक हुआ है ये और कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। तो इस तरह के करेले आप ज़रूर बनाइएगा। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। आपको इसके लच्छे बिल्कुल अलग-अलग दिखाई दे रहे होंगे। बहुत ही आसान प्रोसेस से इस करेले को हमने फ्रेंड्स बनाया है और एकदम नई रेसिपी है। टेस्ट भी इसका बहुत ही लाजवाब होता है। और करेले अगर आप इस तरह से फ्राई करेंगे ना तो इसमें आपको ज़्यादा कड़वापन भी बिल्कुल नहीं लगेगा। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि इसका कड़वापन पूरी तरह से चला जाता है, लेकिन अगर इस तरह से क्रिस्पी करेले फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही कम आपको कड़वापन लगेगा। इस टेस्टी क्रिस्पी करेले के साथ आप एक की बजाय चार रोटी खाना पसंद करेंगे। ये इतने टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। आप देख सकते हैं आपको ये अलग ही एक एक लेयर इसकी दिखाई दे रही होगी। ये देखने में ही आपको लग रहे होंगे कितने क्रिस्पी और कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। तो इस करेले को मैं आपको चेक कर कर भी दिखाऊंगी ये अंदर से कितने सॉफ्ट और ऊपर से कितने क्रिस्पी बने हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये टूट रहा है, बहुत अच्छे से ये कुक हुए हैं। और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। सिंपल से घर के सामानों से ही इस टेस्टी क्रिस्पी करेले को आप बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आप इस टेस्टी मज़ेदार से क्रिस्पी करेले को एक बार ज़रूर बनाकर देखें। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, इस टेस्टी मज़ेदार से क्रिस्पी karelekirecipe पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको मेरी इस टेस्टी मज़ेदार से क्रिस्पी karelekirecipe कैसी लगी।